गंडापुर्टा गंडारा गंडापुर्टा गंडारा एक नंबरी कलाकार है नामी है नोटन की बाज बड़े बड़े सपने वो देखे जाने माने गाहों समाज कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विद्या बिनकाम कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विद्या बिनकाम बहता है भई गंडाराम आम तो तंब कर दो करता सूरज कर दिया यह देख्या आपकी खबर चपी है क्वा आपकी शूटिंग के खबर चपी एंग्णग कर दिया आप किसी को उसका मन चाहा काम मिल जाए तो उसकी जिन की सफल हो जाती है भाईया ठीक कहती है भाईया देखना एक दिन तुम गंगापूर का नाम जरूर राशन करोगे फुलवा काका हमको भी लगता है कि आप हम फिलम का एक्टर बन भी जाएंगे अरे बनी का जाओगे बनी भाईया किस तरह केक्पिंग करते हैं आप सब तरह की फिर वी आपके अपनी कोई पसंत होगी कलाकार तो पानी की तरह होता है जी जिस तरह के बरतन में डालो वैसे ही बन जाता है और पसंत तो बरतन में डालने वाले की होती है पानी की थोड़ी होती है एरेक्टर सिंगे स स्वांग म्यूजिक कमपेणी दोस्त इसने मिलने को बोला हुं क्या ये भी फिल्म मिना रहे हैं अरे नहीं वह हमसे गाना गवाने को कह रहा था क्या गुरू जी एक नया सितारा वैदा हो गया है गंगाराम हमारा नाम रोसन कर दिया एपिछ कुंडवा दुकार में जी तरह इस अब बाढ़ दे साधना जी हमको लगता है कि हमारे संग एक ठोट मसाल है और जैसे जैसे हम पढ़ेंगे लिखेंगे इसका रोसनी बढ़ते जाएगा और यही रोसनी हमको आगे बढ़ने का रास्ता दिखाएगा और एक उंती कहां से आ रही हो पूजा करने हो आज कर नौटन की केरियरसर में नहीं आती हो तूँ अब मुझे नौटन की नहीं करने हो लेकिन क्यों क्या कूबेर का खजाना हाथ आ गया है मैं गंगा जी के लिए नौटन की करती थी अब गंगा जी नहीं तो नौटन की नहीं ओ यह अथी नौटन की है गंगा क्या हमसे बड़का कलाकर है कलाकर तो हम है हम देख ना सुल्ताना डाकू का पाठ हम ऐसा करेंगे अईसा करेंगे कि लोग गंगा को भी भूल जाएंगे हाँ और नोटंकी का बादसाय का ताज भाई जी के सरपई होगा अगर तुम गंगा जी से बढ़के कलाकार हो तो उनके हियां रहते हुए ही काए नोटंकी के बादसा नहीं बन गए बहुत पिटर पिटर बोल रही है गंगा को फिलम एक छोटा सा रोल क्या मिल गया तेरे तो तेवर ही बजल गया और ओभी का वो अनपढ़ गवार का काम हाँ अरे अनपढ़ को गवार का काम नहीं मिलेगा तो क्या हीरो का काम मिलेगा काम काम होता है इसी गवार के छोटे से रोल की आक्टिंग ने गंगा जी को मशूर बना दिया है अखबार में उनके अभिने की तारीफ भी छपी है अब देखना बहुत जल्दी वो हीरो भी बन जाएंगे और सुनो गंगा जी अब अनपढ नहीं है पढ़ना लिखना सीख ग लोनरे बना से तारीव कर रहा है तक है कब इसलिए नका भी लगा जाते हैं इस लिए उनका भ्र लगातर हुआ कर देखना एक दिनों पढ़ाई में भी अबवल नमबर से पास होiev удар लाना तैसी पढ़ाई पर जिसलिए यहां हैं पुरे ग염 का नाम एक हैं हम यह उस और टो अरत डिया जबता रहता है शादना जी किया जब देह ने पुष separates तब उसे का नाम लेता रहता है अरे हाँ जब कोई इस को नौपित अब लेता है जब उसे किसे प्यार हो जाए और अब देखना गंगा किसी दिन लुगाई बना के लिए आएगा साधना को इस गाओ में सच कहते हो भाई पसंद अपनी अपनी लेकिन इस बेचारी कुंती का क्या होगा और होगा क्या किसी आने विल्ली खंबा नोचेगी जैसे ये अटन धीदी पड़ेगी बस तब अपनी आउकास समझ में आएगे इसको अब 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 मेरा गंगा ऐसा नहीं है वो ऐसा करी नहीं सकता तुम उसकी मदद करना प्रभू उसे साहस और बल देना जिसे वो कभी कभी गलत रास्ते पर ना चले उसका जीवन ही अब मेरा जीवन है प्रभू अब कर यह लीजिए चाहिए लीजिए अलो सुशील मेर के बीन में आ जाना और सुनो रवी टोनी रिना और सब को साथ में ले आना इमीजियेट अर्जन लीजिए लीजिए चाहिए आओ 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 अरे ने आब बैठिए आब बैठिए इन से मिली मिस्टर गंगराम जेनियस नमस्ते मैंने आपसे बात कि थी ना फोकल बंगे बारे में हैं है यहर इस दो मैं और गंगराम यह लोग हमारे साथ काम करते हैं को बीडिया लेंलेनी हो तो इनके बगर नहीं तो यूब का कहते हैं हम्हारी बारे में किने बगएर कुछ कहेंगे so सुनाए देते हैं लिफू सुनाव प्याहर जाई कैसा जमाना आया प्याहर जाई जरा मेरा उनको सलाम लिख दे चिठी जरा सयाजी के नाम लिख दे सुशेल अकॉंटेंट से कहके इनके नाम से 5000 का चेक निकालो अब और रूपिया की जरूर थीं नहीं यह तो मारा नियम है और लक्षमी को ना नहीं कैते तो मैई के नाम से लिख दिए राम कली नहीं बाए जेक में दिख को आप ही के नाम से निकलेगा आप मा को भेज दीजिए तो पिर लिंग दे लिख दिज आप अधर यह तुमने कैसे चमतकार कर दिया गंगाराम यह चमतकार नहीं है आपकी प्रतीभा को लोगों ने पहचाना है दीदी इस पैसे सिर्प से पहले बजरंग वली को सवा से लड्डू चाड़ाँगा सवा से लड्डू के पैसे मैं दे दूगी अब पैसे बचाना सीखिये और बैंक में एक खाता खुदवा लीजिए ये सब इंतता मैं कर दूँगी दीदी को फुलवा साप आया है फुलवा साप अरे तो भेजो उनको भेजो भेजो अरे गंगाराम अच्छा हुआ तुम घराई पे मिल गया है का हुआ फुलवा काका सिर्फ बात नहीं बहुत ब अब गंगाराम जल्दी चलो अभी चलना पेजल चल चलते चाहिए लगता है गंगाराम की तक्दिर की खिड़की खुल गई खिड़की ऐसे नहीं खुलती प्यारे खोलने पर ही खुलती है यह रहे शगुन के तौर पर दस अजार रुपया वो यहां कहीं नजदीक में हमको कोई जगए मिल जाता रहने को तो बड़ा अच्छा हो जाता कहें कि हम चाहते हैं कि राम मेलन भाईया भाजी प्यारे को भी हम अपने साथ रख लेते असल में हम भी यही चाहते है कि हमारे फिल्म का हीरो अपने घर में रहे हीरो इस कहानी में तुमारे जैसे हीरो की ज़रूत थी तुम मिल गया है शुरू कर दिया दर असल यह कहानी अलग किसम की है जाहिर है अलग किसम की कहानी के लिए अलग किसम का हीरो हमको तो सब कुछ शारे अकबार वाले आने वाले हैं वाद तुमारे बार में नीउस दिजाई और शाम परिक्सा है के रहें वह consumers परफरीjo हम पार सालह जाते में पड़ने के लिए Pode शाला रती पार सालह था करेश होड़ो ये मोका श बॉल नहीं है वो काहीं नहीं है लेकिन एकाम के साहीं कि इसा नहीं हो सकता कि दौनों chilli एक साथ हो जा कुछ करिए ना ऐसा ही होगा गंगाराम जैसा तुम चाओगे वैसा ही होगा प्रेस कॉनफरेंस और मुरत एक ही वक्त रख लेंगे क्यों भूला जी बिलकुल बहुत बहुत धन्यवाद गंगाराम अपनी कमी को स्विकार करना हिम्मत की बात है इस कमी को दूर करने का जो तुमने शंकल्फ लिया है हमारे लिए खुशी की बात है तुम्हारे इसकोशिश में हम भी साथ धन्यवाद है जी चलिए यह जी कहां जाना है हां चलिए नमस्टे नमस्टे मौलाल फिल्म मौरशाट गंगा ओल दो बैस आगे बढ़िए खुदा जानता है इस वक्त आपके दिल मुही दौा होने चाहिए जो पेटी कुर्वानी उपल हजरत इब्राहिम खलिल ला के दिल में थी अगर मुहू देखी कि मौबत रास्त रुपती है अपनी आँखों प कर देखी कि मौबत रास्त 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 ज़्या हना है आँखों लेका कि और अछनला लud है यहार यहारत रास्त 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 रास्त, हाँ बच्चों के लिए बच्चे एच्छे आइसी लिए殿 लिखते हैना आंकल नूइरा को ल्गना धेख्ण сложно आहारा आआटेजा वूज़ शना गर्वाना मानिनी मालुए जी, अजीस प्रेम जी, साधना जी और उपस्ते सज्जनू शिक्षा की कोई उम्र नहीं होती इंसान जिन्दगी भर सेखते रहता है शुरू के स्टेशन में यदि आप गाड़ियों पर सवार नहीं हो सके तो होश्यारी इसी में है कि आप अगले किसी भी स्टेशन में गाड़ी पकड़ लीजी माकसद है आगे बढ़ना आपने गाड़ी पकड़ी और बढ़कर इस मंजिल तक पहुँच गए अब आप सभी लोग शिक्षित कहे जाएंगे आज आपकी परिक्षा का नतीजा सुनाया जाएगा और खुश की बात है जिनकी प्रेणा से कई जगे शिक्षा की धीप जल लेए हैं मैं उन साधना जी से अनुरोद करूँगा कि वो अपने विजार व्यक्त करें साधना जी श्री अजीज प्रेम जी श्री मालिवे जी और श्री आनन भाव बेहनों और भाईयों आज हम सब के लिए बहुत ही खास दिन है क्योंकि आपको आपकी मेहनत का फल मिलने वाला है मुझे बड़ी प्रसनता हो रही है कि आज आखिरो दिन आ गया है जब शिक्षा की महत्तों को प्रधानता दी जा रही है और आप सब साक्षर बन गए है और मैं आप सब को बढ़ाई और शुपकामनाएं देती हूँ और याद रखिए जिन्दगी में शिक्षा से ज्यान से जीना ही जीना है हमारे लिए गौरों की बात है किस के इंद से कोई भी फेल नहीं हुआ यानि की सब के सब विद्यार्थी पास कर गए है मैं अब उन लोगों का नाम लेना चाहूंगा जो पहले दूसरे और तिसरे नंबर पर आए है हमारे केंद्र की ओर से इन लोगों को प्रमालपत्र के साथ साथ पुरुसकार भी दिये जाएंगे सबी परक्षार्थियों में जो सबसे पहले नंबर पर आए हैं वो हैं शुरी गंगा राम अरे गंगा भाई जरा रुकिये गंगा राम इसे तुम्सक्स आपक हैं यदिन जो सबसेएंगे तुम ही बात करो हम चलते हैं चलो दीजी चलो ले से ले जाओ बधाई हुआ बधाई के तो असली हगदार आप हैं क्यों और वो भी डवाल हगदार क्यास भाई एक तो इस्कूल में फस्क्लास आये हो और दूसरा यह जो मैं पास हुआ हूँ आपकी वज़ा से ना आप मेरा कराते ना मैं पढ़ता और ना पास होता हुआ ना डबल वधाई यह तो सब उपर वाली करपा है और तुम्हारी लगन और महनत यह आपकी अच्छाई है गंगा जी आज मैं बहुत खुश हूं मेरा खोया हुआ आत्म विश्वास लोड़ाया है मुझे नहीं पता था कि इसे डायक्टर से कहकर मुझे एक अच्छा रोल दिलवा देंगे तो मेरी जिन्दगी बन जाएगी ठीक है मैं जरूर पूरा करूंगा लेकिन एक शर्त पर वो क्या कि अबसे तुम मुझे आप आप नहीं तुम-तुम कहकर बुलाया करोगे इसी में अपना पन है मगर एक एक शर्त है क्या तुम भी मुझे तुम कहकर पुकारा करोगे यहीं दोस्ती का तकाज़ा है ठीक है ठीक है चला है प्यारे आज काउन दीन है रहे बाबो जी दाड़ी बना रहा है ना इसका मतलब सो मौर है अरे तो आज ही न गंगा भाईया का टीवी पर प्रवग्राम है गंगा राम का टीवी प्रोग्राम हाँ बाबो जी आज शाम को छे बजे डीडी वन पर है तो टीवी में का प्रोग्राम देगा प्यारे बताओ अपने बाबो जी को गंगा राम फिल्मों में हीरो बन गए ना उनका इंटर्व्यू आने वाला है पूरे हिंदुस्तान में लोग देखेंगे दिशेंपूरा गंगापूर में भी आरे बिसंपूरा गंगापूर हिंदूस्तान के बाहर नहीं है आज हमरे घर में होता तो हमरा भी नाम होता है अt कहे थे कह कि वापस चलो ते प्क बाहरे जिधर दे की खीर उदर के हो गए पी अब गंगा भीया का नाम हो गया है ना ओके वास्ते मन के से छट पटार रहा है देखे उबात नहीं है अगर है तो अपने गाउं का ही ना नातेदारी थोड़ी तूट जाएगी तो चले जाईए गया ना साम को साधना के घर वो कल गंगा भीया बता रहे थे हमरा परोग्राम टीवी पर देखना है तो खाना भी वही होगा आज साम को खाना नहीं पकने वाला घर में हाँ बाबुजी अगर कोई जोतिशी आपको ये बताते कि गंगर राम बहुत नाम करने वाले हैं तब तो आप उसे घर से नहीं निकालते ना अरे चुप ये हीरो बनके कहा जा रहा है अपने हीरो के घर आज शाम की तयारी करनी है काहो कहरेधि सांच को खाना नहीं बनेगा तो चावल काहीं बिन रही हो खीर बना के लेके जाओंगी साधना के घर अब तो आप काफी सही लिखने लगे हैं कोई भी काम लगातार करते रहने से अभ्यास होता है अच्छा पढ़ कर सुनाईए तो फल मीठा होता है गाइट राइट जब भी मौका मिले पढ़ने का अभ्यास करते रहेगा करत करत अभ्यास के जडमती होत सुजान साधना जी जो सच है उसको बोलने में क्या दिखकत है सच मुझे हम जडमती थे आपने हमको सुजान बना दिया गाव में चिठी भेजी है ना आज आप टीवी प्यारे हैं हाँ विस्तार में क्यारे से लिखवा कि पोस्ट आप इसमें डाल दिया है अब भी दूसरों से हाँ आगे से आप अपने हाथ से चिठी लिखकर भेजिएगा ठीक हा कोसिस करेंगे कि लिखा है दूरदर्शन पर जो प्रोग्राम आता है परिचय उसमें हमको देखियेगा कि कितना बज़ गया है गुरुजी अभी छे बजने में दस मिनट बाकी है अग तुम लोग तो ऐसी हड़ बढ़ा रहे अभी दस मिनट बाकी है कि गंगा का पूर्टो आएगा किया हां जैसा सनिमा के पर देपर आता है वैसे टी वी के परदे पर भी आएगा अरे हमका का मालूम हम सनिमा थोड़ी देखे रहें टीवी में आएगा क्या ही है आएगा तभी ने इतना लोग आँक गड़ाए है तुम्हें टीवी स्टेशन ने ख़बर दिया है देख लेना कुछ नहीं आएगा देख यहां तो कुछ और ही चल रहा है यह पंड़ जी यह लगा तो दुर्दर्सनी है ना गुरू जी आपने टीवी पर सिर्फ दुर्दर्सनी आता है छो नहीं बजा काब बज गया तब आता क्यों नहीं अले टीवी स्टेशन पर छे बजेगा तब ना तो इस पे तो दुर्दर्सनी लिखा है गुरू जी हमनी घड़ी में छे बज के दस मिनट हो गया अब क्या आएगा अगर जब बात करते हो तो मारी घड़ी आगे होगी क्या कहते हम नमस्कार परिचे कारेक्रम में आप सब का स्वागत है दोस्तो इस कारेक्रम के हर कड़ी में हम किसी न किसी खास हस्ती से आपका परिचे कराते हैं ये वो लोग होते हैं जो हमारे और आपके बीच से उठकर अपनी प्रतिवा लगन और संगर से असंभव को संभव बनाते हैं और शोरत के मकाम पर पहुँच जाते हैं दूसरों के लिए आदरश बन जाते हैं आज मैं आपका परिचे ऐसे अस्ति से करना चाहता हूं जो ब्याहर के छोटे गाउं से मुंबई आये हैं अभिनाय और गाई की दोनों में अपना नाम कमाया है ये शक्स है गंगापूर के गंगाराम जी सबसे पहले आप हमारे द्रशकों को ये बताइए कि आप फिल्मों में कैसे आए वाह का बात है अईसा है जी कि हम गाम नौटंकी किया करते थे तो वहां गाम वालों ने हमारा होसल बढ़ाया कहा कि आपको तो फिल्म में कोसित करना चाहिए वो टू मंबई तो बस हम मंबई चले आए और यहां पर हमको एक प्रोडूसर साहब मिल गए महुन कुमार जी वो कलाकार के बहुत कदर करते हैं उन्होंने हमको काम दे दिया और बस हम काम करने लगे और आपने अपने अभीना इसे पहले ही शौट में सब को चौका दिया है ना बस सरसुती मादक करपा है अपने अपने गाओं में इतना अच्छा अभीने कैसे सिख लिया ऐसा है कि अभीने जिंद्गी से सीखते हैं काउं से और शेहर से नहीं और अगर आपको गुरू बहुत अच्छा मिल जाए तो फिर तो वो तो माज देता है और हमको ऐसे गुरू मिल गए उन्होंने हम धर उन्होंने हमको अभिनाय की सिख्षा दी और मुंबई आने के लिए उन्होंने हमको प्रेरित किया इतने कम समय में अपने प्रतिभा के बल पर आप एक फिल्म के हीरो बन कर आ रहे हैं इस उपलब्द की खुशी आप किन-किन गाओं वालों के साथ बाटना चाहेंगे कि इनके साथ बांटना चाहूंगा मेरे गुरुजी बद्द्री इसे सर मेरी माई और कुंती और पूरा गाओं और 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 अर्जुन एक बड़ा ही नाजुक सावल आपसे पूशना चाहता हूं क्या सच है कि जब आप मुंबई आए तो आप लिखना पढ़ना बिल्कुल नहीं जानते थे हाँ जी बिल्कुल सच है हम तो एकदम अंगुटे चाप थे पढ़ने लिखने कभी नहीं गए ना हमने कभी इसकी को प्रत्या का महत समझाया पड़ा लिखा कर आदमी बनाया अब तो का है हमारी जिंद्गी में हमको अब समजा आई हहास मुंबई वाले गुरु जी कौन है कुछ वाले गुरु जी वह हैं हमारी थी साधना जी पीचर वाकई आपने बहुत कम समय में कई मोर्चों पर कामया भी हासिल कर ली है हमने ऐसा भी सुना है कि अपने एक लोक संगित के आलबम के लिए अपने गायकी का हुनर भी दिखा है जी हाँ, कुशित तु की है बहुत बहुत बदाई हो गंगरम जी गंगरम जी आप आपके हर फन में आगे बढ़ते रहें आप बड़ा बड़ा काम करते रहें आपका नाम हो अंत में हमारे दर्शुकों के लिए आप कुछ संदेश देना चाहेंगे मेरा संदेशा है कि अपने उपर भरोसा रखिए होसला रखिए और हौसला रखने के लिए जो सबसे जरूरी चीज है वो है विद्या अगर आपके पास विद्या है आप पढ़े लिखे हैं तो जिन्दगी का हर सपना आपका पूरा होगा ही परिचे में आज हमारा परिचे हुआ गंगापुर के अभीनेता और गायक गंगारामजी से ईसन पढ़ा लिखाओ तो उसको मंजिल तक पहूचने से कोई भी रोक नहीं सकता इसलिए पढ़ना लिकना बहुत ज़रूरी है नहीं नमस्कार असलेवाद नमस्कार अर्छीयोग वाह वाह अ हुआ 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 है आज महीनों बाद टीवी पर तुम्हें देखकर तुमसे मिलने का जी चाहने लगा तुम्हारे बेना कुछ भी अच्छा नहीं लगता है कब आ रहे हो देखो तेर मत करना तुम्हारे बेना मेरा जी नहीं लगता तुम्हारे तरक्की देखकर आज मेरी आखें भराई और तुम लिखने पढ़ने लग गए हो ये जानकर मन खुशी से जूम उठा लेकिन हर चिप्ठी में साधना साधना जब देखो साधना के नाम की माला क्यों जपते रहते हो जैसे मैं कुछ हूँँ नहीं आकर ये साधना है कौन हाँ देखो, अगर शहर से साधना नाम की किसी सौतन को उठा कर लाए न, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, मैं कही देती हूं तुम सिर्फ मेरे हो, सिर्फ मेरे हो, सिर्फ मेरे हो, समझे अरे कुंती माई इस इस गंगा की फोकोस से क्या बादे कर रहे थी माई तुम कितनी अच्छी हो माई तुम्हारी अम्मा कहा है कई नजर नहीं आ रही काम से बाहर गई है क्यों कोई काम था क्या अभी तो मुझे तूट से काम था तुघर चल गंगा को चठी लिखवानी है क्यों काम पसंद आया अरे रोक मैं भी आ रही हूँ पगली कहीं की तुम गंगापुर्टा गंगारा गंगापुर्टा गंगारा एक नम्बरी खलाकार है नामी है नोटं की बाज बड़े बड़े सपने वो तेखेचाने माने गाहों समाज कितना भी हो जाए नाम बने नहीं वित्या बिनकाम कितना भी हो जाये नाम, बने नहीं बिज्या बिन्काम, बहता है भै गंगा राम गंड़ पुर्टा गंड़ागा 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